Hello friends, welcome to my channel Doctor Priyanka's Kitchen. Chocolate syrup बनाने का बहुत ही आसान तरीका मैं बताने जा रही हूँ। इसे बनाने के लिए हमें सिर्फ दो इंग्रेडिएंट्स की ही ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए सबसे पहले हम गैस पर एक बड़ा और गहरा बर्तन रख लेंगे। फिर उसमें एक कप पानी ऐड करेंगे। पानी की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग प्लस माइनस कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा शुगर सिरप बनाना है तो आप दो कप पानी ले लीजिए और अगर कम बनाना है तो थोड़ा कम पानी लेंगे। अब इसमें एक कप चीनी ऐड करेंगे। अब इसे एक स्पैचुला से मिक्स करते हुए ही मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। चीनी मेल्ट हो गई है। अब हम चोको पाउडर लगभग तीन बड़े चम्मच को छान लेंगे अच्छी तरह से और चीनी मेल्ट होने के बाद हम इस शुगर सिरप में उसे ऐड कर देंगे। इसे भी अब हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें एक उबाल आने तक हम इसे चलाते हुए ही पकाएंगे और फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम टू हाई पर रखेंगे। ये देखिए उबाल आने लग गया है। तो अब हम स्पैचुला बाहर निकाल लेंगे। फ्लेम को हम लो टू मीडियम कर लेंगे ताकि ये उबल कर बाहर ना निकले और इसी फ्लेम पर हम लगभग आठ से दस मिनट तक इसको पकाएंगे ताकि ये अच्छी तरह से गाढ़ा हो जाए। पकाते वक्त बीच-बीच में हम इसे स्पैचुला से थोड़ा-थोड़ा मिक्स भी करते रहेंगे ताकि ये चिपके नहीं। लगभग दस मिनट हो गए हैं। ये देखिए सिरप अच्छी तरह से पक गया है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इस सिरप को पाँच मिनट के लिए यूं ही छोड़ देंगे ताकि इसका टेम्परेचर थोड़ा नॉर्मल हो जाए। फिर हम इस सिरप को फ्रिज में रख देंगे लगभग आधे घंटे के लिए ताकि ये ठंडा हो जाए। ये देखिए हमने शुगर सिरप को फ्रिज से बाहर निकाल लिया है। अब हमें इसको जहाँ इस्तेमाल करना हो वहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही परफेक्ट शुगर सिरप हमारा बनकर तैयार हो गया है।
मेरी ये रेसिपी कैसी लगी फ्रेंड्स, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा, ताकि और लोग भी इतना आसान तरीके से शुगर सिरप बनाने की रेसिपी सीख सकें और वो ट्राई कर सकें। अगर आप इस शुगर सिरप को लंबे समय तक स्टोर करके रखना चाहते हैं तो उसके लिए एक साफ़ सुथरे और सूखे कांच के जार में इसको भरकर अच्छी तरह से एयर टाइट ढक्कन लगा के फ्रिज में रख लीजिए ताकि इसे दोबारा इस्तेमाल कर सकें। मेरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।